GPONLINECLASSES में आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। हम 2020 के previous year question postal assistant, sorting assistant का कवर कर रहे थे। हमने एक सीरीज चालू किया है, परीक्षा नज़दीक आ रही है तो ये सारे क्वेश्चन आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। मैंने आपको कई सारे वीडियो में एक ही बात के बारे में बताया है कि पीवाईक्यू आपके एलडीसी एग्जाम 2024 के लिए रामबाण साबित होगा। इस वीडियो को स्टार्ट करें उसके पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आप वीडियो में दिख रहे पीडीएफ को लेना चाहते हैं, इसके अलावा एमसीक्यू 500 एमसीक्यू, 600 एमसीक्यू का टॉपिक वाइज पीडीएफ चाहते हैं, प्रिंट करने वाला पीडीएफ चाहते हैं, रीजनिंग का सोल्यूशन चाहते हैं, मैथ का सोल्यूशन चाहते हैं, मॉक टेस्ट चाहते हैं, प्रैक्टिस टेस्ट चाहते हैं, सब कुछ GPONLINECLASSES आपको वन टाइम फीस में अपने पेड क्लासेस में प्रोवाइड कराता है। अधिक जानकारी के लिए आप स्क्रीन पर एक पट्टी चल रही है जिस पर हमारा ऑफिशियल नंबर दिया है, उस पर कॉल या व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए इस वीडियो को शुरुआत करते हैं और सारे क्वेश्चन 50 क्वेश्चन डीओपी के करेंगे और इसके अलावा 10 क्वेश्चन हम जीके के भी करेंगे। बाकी क्वेश्चन आपको पेड क्लासेस में उपलब्ध हो जाएगा। देखिए कर्नाटक सर्किल 2020 सेट सी का पेपर है। पहला जो क्वेश्चन पूछा गया था वो था कि QR, QR is associated with which of the following, कि क्यूआर जो है निम्नलिखित में से किससे संबंधित है। क्यूआर क्या होता है, इसका फुल फॉर्म, पहला बात जो आपको ध्यान रखना है, इसका फुल फॉर्म होता है क्विक रिस्पॉन्स और ये इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को टारगेट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, बोल रहा है सभी आरएमएस के अधिकारी पर्यवेक्षण अधिकारियों को छोड़कर, मतलब सभी कर्मचारी सुपरवाइजिंग अथॉरिटी को छोड़कर जो कि सेक्शन में यात्रा करते हैं या मेल ऑफिस में ड्यूटी करते हैं, प्लेटफॉर्म पर उनको मेल के आदान प्रदान के लिए जाना होता है, उनके पास कौन सा इनमें से होना चाहिए। जैसे ऑप्शन एक में दिया है वर्क पेपर, बी में दिया है मेल सूची, सी में दिया है मेमोरेंडम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन वर्क या फिर धातु टोकन। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट होगा। मैंने आपको बहुत बार बताया है कि मेटल टोकन जो है आरएमएस के सभी अधिकारी रखते हैं, सुपरवाइजिंग अथॉरिटी को छोड़कर, पर्यवेक्षण अधिकारियों को छोड़कर, क्योंकि ये आइडेंटिफिकेशन के लिए काम आता है।
ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगर इससे संबंधित कोई समस्या होती है तो आपको रिकॉर्ड ऑफिसर से संपर्क करना होता है। जैसे यदि गुम जाता है तो भी आपको रिकॉर्ड ऑफिसर से ही बताना है, यदि आपको लेना है तो भी आपको रिकॉर्ड ऑफिसर से इसको कलेक्ट करना होता है। अगला क्वेश्चन है, when more than one official work office section memorandum distribution work is issued by। अच्छा क्वेश्चन स्क्रीन पे आया है और पूछा यह है कि बताइए कि एक कार्यालय या अनुभाग में एक से अधिक अधिकारी जहां पर काम करते हैं तो वहां पर M D W, M D W का मतलब होगा मेमोरेंडम डिस्ट्रीब्यूशन वर्क कौन जारी करेगा। तो एक चीज आपको ध्यान रखना है कि सेक्शन के लिए मेमोरेंडम डिस्ट्रीब्यूशन वर्क जो है वो तैयार करने का काम इंस्पेक्टर करते हैं और जारी करने का काम जो है एसपीओज करते हैं, मतलब डिवीजन के प्रमुख करते हैं, हेड ऑफ डिवीजन आरएमएस। ये उत्तर इसका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो गया है। चलते हैं भाई साहब अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, प्रिजर्वेशन पीरियड पूछा है। मेल ऑफिस में या फिर सेक्शन में जो ऑर्डर बुक यूज किया जाता है उसका परिरक्षण अवधि कितना तय किया गया है, कितना साल तक तो कम से कम रखना है, उसके बाद आप इसे नष्ट कर सकते हैं। जवाब जो करेक्ट होगा वो होगा बी, मतलब तीन साल इसका परिरक्षण अवधि होता है। इसके अलावा जितने भी बाकी दस्तावेज हैं उनका भी प्रिजर्वेशन पीरियड आपको रट लेना है, इसके बिना काम नहीं चलता। एक नंबर का क्वेश्चन, दो नंबर का क्वेश्चन आपके परीक्षा में निश्चित पूछा जाता है। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा बैगों का स्टॉक नहीं रखता, केवल बैगों के पत्राचार से डील करता है, मतलब कागजी कार्रवाई करता है। यूनिट बैग ऑफिस रखता है, डिस्ट्रिक्ट बैग ऑफिस रखता है, सेंट्रल बैग ऑफिस नहीं रखता। सेंट्रल बैग ऑफिस को हम डी सेक्शन के नाम से भी जानते हैं और ये केवल बैगों के पत्राचार से संबंधित होता है। Option number C is right answer. अगर आपको इन सभी क्वेश्चन के उत्तर आ रहे हैं, बन रहे हैं, तो कमेंट बॉक्स खाली है, भर भर कर अपने उत्तर डाल दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, after the close of the office the stamp seal several department mail office must be collected and locked by the head sorting assistant, head record officer, head mail agent या हेड मेल मैन। कार्यालय बंद होने के बाद डाक कार्यालय के विभिन्न विभाग में उपयोग किए जाने वाले आपके टिकट, मोहर को एकत्र करना है और उनको ताला लगाकर बंद करना है, किसकी जिम्मेदारी होती है? ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट होगा। ये सारी जिम्मेदारी हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट होती है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, पुस्तक पैकेट का अधिकतम वजन पूछा है। सरल क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, बहुत बार मैंने आपको इसके बारे में बताया है। फाइव के जी जो है इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बीएलपी से संबंधित है। बीएलपी होता है ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट। इसके बारे में कुछ आपको सेंटेंसेस दिए गए हैं, सेंटेंसेस को ध्यान से अध्ययन करना है, उसके बाद आपको उत्तर कमेंट बॉक्स में डालना है। देखिए पहला क्या बोला कि नो पोस्टेज इज रिक्वायर्ड, कोई डाक खर्च की आवश्यकता नहीं होती। बिल्कुल सही बात होगा मेरे भाई। Free registration fee and acknowledgement, बिल्कुल सही बात होगा मेरे भाई। अगला जो बोला है कि अगर आप एयरलिफ्ट करेंगे, हवाई से भेजेंगे तो हवाई चार्ज देना पड़ेगा, बिल्कुल सही होगा मेरे भाई। Option number D is right answer. ये जो ए में दिया है, ये जो बी में दिया है, ये जो सी में दिया है, बीएलपी के बारे में सभी कथन सही हैं और हमें ढूंढना ही सही था, इसीलिए हम इसका उत्तर डी लगा रहे हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन नंबर नाइन है, night post office working can extended up to 8:30 PM। कि नाइट पोस्ट ऑफिस मतलब रात्रिकालीन डाकघर को साढ़े आठ बजे तक एक्सटेंड किया जा सकता है। इसके अलावा इसे रविवार को भी खोला जा सकता है। किसके आदेश के तहत? महानिदेशक डाक, सर्कल के प्रमुख, इसके अलावा डायरेक्टर पोस्टल सर्विस, इसके अलावा वरिष्ठ अधीक्षक या डाकघर के अधीक्षक। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। आपको मैंने बताया था कि डाकघर का जो कार्यकाल है उसको तय करने का पावर एचओसी के पास है। इसका मतलब होता है हेड ऑफ सर्किल, और एचओसी जो है वो सर्किल के प्रमुख होते हैं। और जब बढ़ाने की बात आएगी तो आपको ध्यान रखना है कि महानिदेशक डाक जो है, डीजी पोस्ट जो है, वो इसको एक्सटेंड करने का पावर रखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, एक वस्तु का पंजीकरण अनिवार्य है जब यह इतने वजन से अधिक होता है। ऑप्शन नंबर ए दिया है पांच किलो, बी दिया है तीन किलोग्राम, सी दिया है चार किलो या फिर डी दिया है छह किलोग्राम। याद रखने वाली बात क्या है, मैंने आपको बताया था कि भाई साहब यदि आपका पार्सल चार किलो से अधिक का होता है तो रजिस्ट्रेशन आपको करवाना ही पड़ेगा और आपको डाकघर की खिड़की पर ही प्रस्तुत करना पड़ेगा। Option number C is right answer. अगला क्वेश्चन महत्वपूर्ण क्वेश्चन, क्लॉज के बारे में क्वेश्चन पूछा। भाई मैं महत्वपूर्ण ना बोलूं ऐसा नहीं हो सकता। Condition for free redirection prescribe which clause post office guide part one. Karnataka PA/SA 2020 का 11 नंबर क्वेश्चन पूछा था कि पुनः निर्देशन का जो कंडीशन दिया है, जो शर्त दिया है, वो गाइड वन के किस क्लॉज में दिया है। याद रख लीजिएगा क्लॉज नंबर 69 में रीडायरेक्शन रीडायरेक्शन से संबंधित नियम दिया गया है कि कब किसी आर्टिकल को रीडायरेक्ट किया जा सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन है 12 number question, minimum number of pieces prescribe time for direct post. Direct post मैंने बताया कि डायरेक्ट पोस्ट के जो आर्टिकल होते हैं उन पर पता नहीं लिखा होता। एक उदाहरण के माध्यम से समझाऊं तो कोई संस्था है और संस्था के लिए बहुत सारे मासिक पत्रिकाएं हैं, उस संस्था का नाम देंगे और डायरेक्टली जो है उस आर्टिकल को भेज देंगे। उसी आर्टिकल को हम डायरेक्ट पोस्ट के नाम से जानते हैं। ठीक है, ये बात ध्यान रख लीजिएगा। इसमें 500 क्वांटिटी मिनिमम, 1000, 1500 या फिर 2000। Option number B is right answer, 1000 इसमें मिनिमम क्वांटिटी आपको भेजना पड़ेगा, तभी इसका आपको सुविधा मिल सकती है। बिल मेल सर्विस के तहत यदि आपने टाई अप किया है तो इसमें एक कंडीशन होता है कि इतने दिन के अंदर आपको इसका सर्विस देना ही पड़ेगा, मतलब इतने दिन में कम से कम एक बार तो अपने आर्टिकल पोस्ट करने पड़ेंगे। जैसे ऑप्शन ए में दिया है 30 दिन, बी में आपको दिया है 90 दिन, सी में आपको दिया है 45 दिन, या फिर आपको डी में दिया है 90 दिन। ठीक है, और एक ऑप्शन आपका 60 दिन है। ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ध्यान रखिएगा कि 90 दिन में आपको ये सर्विस एक बार देना ही पड़ता। अगला क्वेश्चन है 14 नंबर का क्वेश्चन, और 14 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि एसबी अकाउंट में जो बचत खाता खाता होता है आपका पोस्ट ऑफिस का, उसको खोलते समय मोबाइल नंबर मैंडेटरी कर दिया गया इस एसबी ऑर्डर के तहत। Which among the following SB order made mobile phone number mandatory while opening of a new account in any PO small saving scheme? SB order 17 2017, याद करने वाली बात है मेरे भाई, एसबी ऑर्डर 17 2017 के तहत किसी भी खाते को खोलते समय या लघु बचत योजना में जो भी स्कीम है, जो भी खाते हैं उनको खोलते समय एसबी ऑर्डर 17 के तहत मोबाइल नंबर डालना मैंडेटरी कर दिया गया है। याद रखने वाली बात है, ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाए। चलिए 15 नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पे आया है, दर्पण के बारे में कौन सा सही नहीं है? Darpan digital advancement rural post office for a new India, और बताना है कौन सा सही नहीं है। बीओस के लिए इसको लाया गया था, याद रखिएगा। कथन में पढ़ना स्टार्ट कर रहा हूं। स्पीड पोस्ट ईएमओ इस डिवाइस से बुक कर सकते हैं, बिल्कुल यह बात सही है और हमें गलत ढूंढना।
वीपी लेखों के वितरण के बाद वीपीएमओ इससे जारी कर सकते हैं, बात बिल्कुल सही है, ये ध्यान रखिएगा। बीपीएम जो है डेली अकाउंट इलेक्ट्रॉनिक रूप से प्रिंट कर सकता है, ये भी बात जो है वो सही है। डी को देखते हैं, डिवाइस के माध्यम से टिकट नहीं बेचे जा सकते, ये बात गलत है। टिकट भी इस डिवाइस के माध्यम से भेजे जा सकते हैं। ढूंढना गलत था, गलत हमें मिल गया है। चलिए लेटर सॉर्टिंग मशीन, हमने एलएसएम के बारे में चर्चा किया था, एएमपीसी कोलकाता और दिल्ली में लगाई गई हैं। कैसी मशीनें होती हैं? ऐसी मशीनें जो ज़्यादा मात्रा में ज़्यादा गति से छटाई करती हैं, इनके छटाई की गति काफ़ी तेज होती है। जहां पर मेल का ट्रैफिक काफ़ी ज़्यादा होता है वहीं पर ये मशीनें डाक विभाग ने स्थापित की हुई है। चलिए, तो पूछा है एलएसएम जो होता है, लेटर सॉर्टिंग मशीन जो होता है, उसका छटाई का गति क्या होता है? तीस हजार या अधिक, पच्चीस हजार या अधिक, चालीस हजार या अधिक, बीस हजार या अधिक। याद रखने वाली बात है कि जो एलएसएम होता है वो तीस हजार या उससे अधिक पर आवर के हिसाब से आर्टिकल का सॉर्टिंग करता है। इसके अलावा एक और होता है जिसे हम एमएमएस बोलते हैं, मिक्स मेल सॉर्टर होता है। इसका गति जो है अठारह हजार पर आवर के हिसाब से होता है, ये भी आपको ध्यान रख लेना। क्वेश्चन नंबर 16 का उत्तर सी हो गया है। भाई साहब, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो आपसे एक लाइक का अपेक्षा जरूर करता हूं। आपके एक लाइक से हमें ऐसी और बहुत सारी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। याद रखिएगा, आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करेगा और ऐसे और बहुत सारी वीडियो हम आपको आपके परीक्षा के लिए देते रहेंगे। ये पब्लिक वीडियो है, इसका कोई भी बेनिफिट उठा सकता है। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है। सत्रह नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि आप बताइए कि किसमें पत्र, कार्ड, ब्रोशर, पैम्पलेट, कूपन आदि जैसे आर्टिकल बिना एड्रेस वाले आर्टिकल आप भेज सकते हैं। Retail post, media post, direct mail या डायरेक्ट पोस्ट। मैंने आपको बताया कि भाई साहब एक ऐसा पोस्ट है जिस पर आपको पता लिखने का जरूरत नहीं है, उस पोस्ट को हम डायरेक्ट पोस्ट के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन को हम टारगेट करते हैं। India was represented at International Post Corporation Conference 2019, 20 May 2019 at Bangkok Thailand में हुआ था, जर्मनी में हुआ था, नीदरलैंड में हुआ था या बर्न स्विट्जरलैंड में हुआ था। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 18 का ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, जर्मनी इसका सही जवाब है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन में क्या पूछा है? पीओ पीएसके पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र किस मंत्रालय के परामर्श से डाक विभाग में जगह जनशक्ति की व्यवहार्यता के अनुसार खोले गए हैं? रक्षा मंत्रालय के साथ, गृह मंत्रालय के साथ, वित्त मंत्रालय के साथ, विदेश मंत्रालय के साथ। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। बहुत बार ये क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर आया है और हमने कई बार चर्चा किया है। चलिए, नन्था सॉफ्टवेयर किससे संबंधित है, ऐसा हमें 20 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है। Nantha software is associated electronic clearance of letter box, इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस ईएमओ, मेल और speed post. Option number A correct हो जाएगा। नन्था का उपयोग लेटर बॉक्स क्लियर करने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फर्स्ट नंबर का और पूछा है इनमें से कौन सा एक जन सुरक्षा स्कीम नहीं है। Which of the following is not a Jan Suraksha scheme? PMSBY बिल्कुल जन सुरक्षा स्कीम है। दो तीन बातें अगर और इसके बारे में मैं बताऊं तो 20 रुपया पर एनम के हिसाब से इस पर प्रीमियम देना होता है और आपको एक एक्सीडेंटल बीमा मैक्सिमम 2 लाख का मिल जाता है। कोई भी कस्टमर इस पर पार्टिसिपेट करना चाहता है, 18 से 70 के बीच उसका उम्र सीमा होना चाहिए। अगर हम दूसरा जन सुरक्षा के बारे में बात करें, ये भी जन सुरक्षा स्कीम है पीएमजेजेबीवाई, जिसे हम प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना बोलते हैं। इस स्कीम में आपको 2 लाख तक का बीमा किसी भी कारण से यदि मृत्यु होता है तो दिया जाता है। 436 रुपया एक साल में आपको प्रीमियम देना पड़ेगा और 18 से 50 के बीच में जो भी व्यक्ति है इस स्कीम में पार्टिसिपेट कर सकता है। एक बात यदि और बताऊं आपको मैं अटल पेंशन योजना के बारे में, ये भी आपका जन सुरक्षा स्कीम है। इस स्कीम में कोई भी व्यक्ति पार्टिसिपेट कर सकता है जिसका उम्र 18 से 40 के बीच में होता है। 60 साल के बाद उसको पेंशन के रूप में पैसा रिटर्न किया जाता है। तो हमने तीन के बारे में बात किया, तीन जन सुरक्षा स्कीम थे, एक जो बच गया वो जन सुरक्षा स्कीम के अंतर्गत नहीं आता है। ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, बोला है convertible whole life assurance policy PLI insurance is known as. डाक जीवन बीमा के तहत परिवर्तनीय संपूर्ण जीवन बीमा पॉलिसी को किस नाम से जाना जाता है? मैंने आपको जब पीएलआई वाला सेक्शन पढ़ाया था, डिटेल में पढ़ाया था, जो लोग मुझे पब्लिकली देख रहे हैं उनको पता होगा, पैड वाले जरूर इस चीज को देखे होंगे। वहां पर मैंने बताया था कि पॉलिसी का नाम कई प्रकार से है, सभी को आपको ध्यान रखना।
जैसे अगर संतोष का बात करूं तो संतोष को हम ई ए भी बोलते हैं। जैसे मैं यदि बात करूं ए ई ए पॉलिसी को, जिसे हम एंटीसिपेटेड एंडोमेंट एश्योरेंस बोलते हैं, जिसे हिंदी में सुमंगल भी बोला जाता है, वैसा ही एक पॉलिसी है जिसको हम बोलते हैं सी डब्ल्यू एल ए। और इसका मतलब क्या होता है? मतलब होता है convertible whole life insurance. Convertible क्या है भाई? इस पॉलिसी को पांच साल के बाद और छह साल के पहले इस पॉलिसी को आप ई ए पॉलिसी में कन्वर्ट करा सकते हैं। तो मैंने आपको एक बताया कि इस पॉलिसी में एक सुविधा है, इसीलिए इस पॉलिसी को हिंदी में सुविधा के नाम से जाना जाता है। मतलब ऑप्शन नंबर बी जो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी थर्ड नंबर का है, बोला है बीमा ग्राम योजना में चिन्हित प्रत्येक गांव में कम से कम डॉट डॉट परिवारों को एक आरपीएलआई पॉलिसी के दायरे में लाया जाता है, सौ, दो सौ पचास या डेढ़ सौ। ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट हो जाएगा, सौ परिवारों को आरपीएलआई पॉलिसी के दायरे में लाया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस का उत्तर हमने देखा कि उत्तर जो है वो ए हो गया। अगला क्वेश्चन है कि देश भर में राष्ट्रीय डाक सप्ताह कब से लेकर कब तक मनाया जाता है? National postal week. Option number B correct हो जाएगा। नौ अक्टूबर से लेकर पंद्रह अक्टूबर तक जो है वो डाक सप्ताह मनाता है और ये राष्ट्रीय डाक सप्ताह होता है और हर एक अलग अलग दिन में अलग अलग थीम जो है वो होता है। ये भी आपको पता होना चाहिए। बी नंबर का उत्तर करेक्ट हो जाए। चलिए अगला क्वेश्चन है, article bearing the frank date immediately preceding the date presentation article will be accepted provided. बोला है कि पिछली तारीख पड़ी है उस आर्टिकल पर, तो किस कंडीशन में हम उसे एक्सेप्ट कर लें? कौन सा पिछला तारीख, क्या कहानी है? फ्रैंकिंग मशीन, फ्रैंकिंग मशीन में प्रीवियस डेट पड़ा हुआ है उस आर्टिकल पर, कैसे हम एक्सेप्ट करेंगे, क्या शर्त है? तो ऑप्शन नंबर ए में क्या बोला कि लाइसेंसधारी के प्रतिनिधि की पहचान के लिए खेप के साथ विंडो टिकट जो है होना चाहिए, तभी एक्सेप्ट करेंगे। ऑप्शन नंबर बी में बोला है मशीन से लाइसेंस डाई हटा दी जाएगी तब एक्सेप्ट करेंगे। प्रस्तुत की तारीख से लाइसेंस डाई उस पर है तभी उसे हम एक्सेप्ट करेंगे। या फिर बोला है कि दैनिक रजिस्टर प्रस्तुत किया जाता है तभी उसे हम करेंगे। कंडीशन क्या होता है? कंडीशन फ्रैंकिंग मशीन का ये होता है कि आपको पहली बात तो प्रीवियस डेट लगा के नहीं लाना है, लेकिन तुरंत बाद का डेट है। जैसे यदि आपको मैं एक एग्जाम्पल के माध्यम समझाऊं, यदि आज 18 तारीख है और 17 तारीख वाला आर्टिकल आप दे रहे हैं तो स्वीकार कर लिया जाएगा, लेकिन कंडीशन ये है कि 17 वाले आर्टिकल में 18 का भी आपको डेट लगाना पड़ेगा, छाप लगाना पड़ेगा। तो वही इसमें बोला है सी में, सी नंबर का उत्तर इसका करेक्ट हो जाए।
उम्मीद करता हूं मैंने आपको आसान भाषा में क्वेश्चन बनाने का प्रयास किया है और आपको समझ में आ गया है। 26 नंबर क्वेश्चन है, फ्रैंकिंग मशीन के बारे में एक गलत कथन का आपको चयन करना। ऑप्शन ए में बोला है कि फ्रैंक इंप्रेशन में वैल्यू डाई होता है और लाइसेंस डाई होता है, ये बात आप ध्यान रख लीजिएगा, कहानी ये सही हो जाएगी। बी नंबर का बोला है कि machine frank article post letter box shall be treated paid article. बात क्या ढूंढना था? बात ढूंढना था गलत, और गलत कौन सा हो गया? बी। कैसे हो गया? कितनी बार बता चुका हूं आपको, यदि मशीन फ्रैंक आर्टिकल है और उसे लेटर बॉक्स में गलती से भी आपने पोस्ट कर दिया तो आर्टिकल अनपेड माना जाता है। क्या माना जाता है मेरे भाई? अनपेड माना जाता है, इसीलिए गलत हो जाएगा क्योंकि सेंटेंस में आपको पेड लिखा हुआ दिखाई दे रहा। बी नंबर का ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन हम ठीक कर लेते हैं। एक डाक जीवन बीमा पॉलिसी नगद में तत्काल भुगतान के लिए अभ्यर्पित किया जा सकता है, बशर्ते कि पॉलिसी डॉट डॉट वर्ष से कम ना हो, आवेदन की तिथि से इसको काउंट किया जाएगा। A postal life assurance policy can be surrender immediate payment in cash provide policy is not less than dot dot year. कि मैंने आपको बताया था कि अगर कोई आपके पास डाक जीवन बीमा पॉलिसी है और ई ए टाइप का पॉलिसी मतलब संतोष है या डब्ल्यू एल ए है, सरेंडर का जो लिमिट है, समय सीमा है, वो तीन साल है। तीन साल बाद ही आप पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाए। कर्नाटक सर्किल में काफी अच्छे क्वेश्चन पूछे गए थे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, और इस क्वेश्चन में आपसे ई सी एम एस का फुल फॉर्म पूछा गया था। ई सी एम एस क्या होता है बताइए। ऑप्शन नंबर ए में क्या दिया है? Electronic counter machine system. Option number B में दिया है electric control mechanical solution. Option number C में दिया है एंटरप्राइज कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम। क्या मैनेज करता है? पीएलआई और आरपीएलआई के जो नए प्रपोजल आते हैं उनको मैनेज करने का काम करता है ई सी एम एस, मतलब ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट हो जाए। चलो अगला क्वेश्चन है डीसीटी। डीसीटी का फुल फॉर्म बताना है, याद रखना है आपको। डीसीटी क्या होता है? Direct, D for direct, C for cash और T for transfer. Option number D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पूछा है थर्टी नंबर में, अप्पू का मुख्यालय कहां पर स्थित है? बर्न, ये तो यूपीयू का हो गया। बैंकॉक थाईलैंड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बैंकॉक थाईलैंड में अप्पू का मुख्यालय है और मनीला में पहले था, मनीला में पहले था, फिर अभी इसको शिफ्ट करके बैंकॉक थाईलैंड कर दिया गया। जाते हैं तो जरूर से मुख्यालय घूमकर आइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है 31 नंबर का। निम्नलिखित में से कौन सी शर्तें डाक से वापसी विदेशी वस्तु के पते परिवर्तन के बारे में सही है? आपने फॉरेन के लिए आर्टिकल पोस्ट कर दिया, बाद में आपका मन चेंज हो गया कि मैंने तो एड्रेस गलत लिखा है, या फिर मुझे एड्रेस चेंज करना है, या फिर मुझे आर्टिकल भेजना ही नहीं है, कौन सी चीज़ें सही हो जाएंगी उसके बारे में आपसे पूछ रहा है कि प्रेषक को डाक टिकट के रूप में निर्धारित शुल्क के साथ उसको आवेदन देना पड़ेगा। पहला बात सही हो गया। दूसरा बात को देखते हैं, प्रेषक को लेख वापस लेने, पते में परिवर्तन करने का कारण एक मुहर बंद कवर में प्रस्तुत करना पड़ेगा। दूसरा बात भी सही हो गया है। अगला देखिएगा, प्रेषक किसी भी प्रधान डाकघर में आवेदन जमा कर सकता है, ये बात भी सही हो गया है। यदि वस्तु एक पंजीकृत थी तो प्रेषक को आवेदन के साथ रसीद भी लगाना पड़ेगा, ये बात भी सही हो गया। चारों बातों को याद करना है आपको, नहीं समझ में आया दोबारा से देखना है, नहीं समझ में आया तीन बार देखना है, नहीं समझ में आया चार बार देखना है, नहीं समझ में आया पचास बार देखना है। याद कर लीजिएगा, ये तीनों ये चारों बातें जो है सही हो जाएंगी। ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है थर्टी टू नंबर का। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा है कि कोई भी साधारण बीपी इनवर्ड फॉरेन पैकेट है, इसके अलावा प्रस्तुति की तारीख से सात दिन के बाद अगर डिलीवरी नहीं लेता और उसका वजन जो है पाँच सौ से अधिक होता है तो आठवें दिन से उस पर एक चार्ज वसूल किया जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं? ऐसा हमें थर्टी टू में सवाल किया गया था। As per post office guide part two, demurrage, warehousing, poste restante या airmail charge. Option number D जो है वो करेक्ट होगा थर्टी टू का। याद रखिएगा उस चार्ज को हम वेयरहाउसिंग चार्ज बोलते हैं और आठवें दिन से हम पर कलेक्ट करते हैं। कोई भी आर्टिकल, अरे कोई भी आर्टिकल नहीं, वीपी आर्टिकल जो कि पोस्ट रेस्टेंते के तहत जाना है, उसको ज़्यादा दिन तक के लिए रिटेन करना है तो उसके रोकने की अवधि क्या होती है? सात दिन, दो सप्ताह, एक महीना, दस दिन। तो मैंने तो आपको कंडीशन बहुत बार बताया, अगर मेरी वीडियोस आप फॉलो कर रहे हैं तो कई क्वेश्चन बाकी पेपरों में भी पूछे गए हैं। तो मैंने एक बताया था बात आपको, बीपी आर्टिकल जो है वो सात दिन के लिए ही रोका जाता है, चाहे पोस्ट रेस्टेंते वाला हो और चाहे पोस्ट रेस्टेंते वाला ना हो। बाकी अगर आर्टिकल पोस्ट रेस्टेंते के तहत जाएंगे तो एक महीना रोके जा सकते हैं, लेकिन बीपी जो है सात दिन तक ही रहेगा, इसीलिए इस बात को कान खोल कर डाल लीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है थर्टी फोर नंबर का, और थर्टी फोर में आपसे पूछा गया है कि बल्क बैग का अधिकतम वजन और न्यूनतम वजन कितना होगा। सरल शब्दों में क्वेश्चन मैंने समझा दिया है, अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आया है तो कमेंट बॉक्स खाली है, फटाफट वहां डाल दीजिए। ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 35 नंबर क्वेश्चन है। 35 में आपसे मैक्सिमम वेट पूछा है, वो भी फॉरेन पार्सल। फॉरेन पार्सल का अधिकतम वजन जो है वो क्या होगा? याद रखिएगा फॉरेन पार्सल कंडीशन में आपको 20 केजी जो है वो मैक्सिमम वेट याद रखना है। फॉरेन पार्सल के और कई कंडीशन है वो भी आप ध्यान रख सकते हैं, परीक्षा के दृष्टिकोण इंपॉर्टेंट है। जैसे आपसे कभी लंबाई पूछ ले तो लंबाई जो है 1.05 मीटर होता है, ठीक है। लंबाई के अलावा किसी और दिशा में मापा गया माप जो है 2 मीटर से अधिक, इस बात को भी ध्यान रख सकते हैं। आवक विदेशी पार्सल को पोस्ट रेस्टेंते संबोधित करते हुए डिलीवरी कार्यालय में इतने अवधि तक रोका जा सकता है। अब देखिए वीपी आर्टिकल के बारे में बात किया, वीपी में पोस्ट रेस्टेंते था तो 7 दिन ही था। 36 में आपसे पूछा है कि कोई भी और आर्टिकल है, जैसे पार्सल है और पोस्ट रेस्टेंते वाला, मतलब नेक्स्ट डाक के तहत आया है, कुछ उस पर रिमार्क वगैरह लिखा हुआ है, तो आपको क्या ध्यान रखना है कि उसे एक महीना के लिए रिटेन कर सकते हैं। ये बात आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो जाएगा। चलिए 37 नंबर का क्वेश्चन है, पूछा है fee for redirection of an inland money order, अंतर्देशीय धनादेश के पुनर्निर्देशन के लिए शुल्क क्या लगेगा। तो इस क्वेश्चन से मुझे दो बातें याद आ रही हैं। जब मैंने एक स्टेटमेंट आपको पढ़ाया था और स्टेटमेंट में ये बताया था कि जो फर्स्ट क्लास के आर्टिकल होते हैं और जो मनी ऑर्डर होते हैं उनका रीडायरेक्शन बिल्कुल फ्री में किया जाता है। तो भाई मनी ऑर्डर ही पूछा है ना, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ज़्यादा दिमाग लगाने का जरूरत नहीं, प्रथम श्रेणी की डाक और मनी ऑर्डर का रीडायरेक्शन किया। 38 नंबर क्वेश्चन को मैं आपको आसान भाषा में समझा देता हूँ। मैंने मनी ऑर्डर के 3-4 आपको कंडीशन बताए थे, उसमें से एक कंडीशन ये भी बताया था कि भाई साहब यदि आप प्राप्तकर्ता के नाम में परिवर्तन करवाना चाहते हैं, उसके लिए एप्लीकेशन डाकघर में जमा करते हैं, तो उसके लिए चार्ज क्या लिया जाता है। तो दो, दो कंडीशन में ऐसा था कि कोई चार्ज नहीं लिया जा रहा था, वह काम जो है फ्री में किया जा रहा था। लेकिन जब नाम में परिवर्तन का बात आ रहा था तो उसे आपसे कुछ चार्ज लिया जा रहा था, और चार्ज क्या था? चार्ज आपका था second commission equal to first commission. तब पहले जितना आपने दिया था उसके बराबर आपको दोबारा कमीशन देना पड़ता है, तभी ये प्रक्रिया पूरी करवा सकते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40 है। क्वेश्चन नंबर 40 में आपसे पूछा है विदेशी गंतव्य को संबोधित शुल्क योग वाले आर्टिकल के साथ क्या होना चाहिए। ऑप्शन नंबर दिया है कैश ऑन डिलीवरी फॉर्म, ग्राहक आईडी प्रमाण, सीमा शुल्क घोषणा प्रपत्र या सीमा शुल्क प्रपत्र। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। जब भी कोई आर्टिकल ड्यूटीएबल वाला होगा उसके साथ कस्टम डिक्लेरेशन फॉर्म होना जरूरी होता है। अगला जो क्वेश्चन है वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
बहुत इंपॉर्टेंट क्यों है कि मैंने आपको बहुत बार बताया है कि प्रिंटेड पेपर में आपको कंडीशन याद रखना है कि प्रिंटेड पेपर में कौन सा चीज़ अलाउड है, कौन सा चीज़ अलाउड नहीं है। क्यों याद रखना है? क्योंकि सस्ते दर वाला आर्टिकल है, इन पर डाकघर ज़्यादा चार्ज वसूल नहीं करता। तो ऐसा नहीं है कि ज़्यादा चार्ज नहीं लगता तो आप कुछ भी भेज सकते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कुछ लिमिटेशन है, कुछ ही चीज़ें इनके अंतर्गत जा सकती हैं। पहला देखते हैं, पहला में क्या बोला है। कंप्यूटर प्रिंटर के माध्यम से प्राप्त छाप जा सकता है, पांडुलिपि में संगीत स्कोर जा सकते हैं, फोटोकॉपी जा सकता है। टाइपराइटर के माध्यम से प्राप्त कागजात मुद्रित पेपर रेट पर नहीं जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। तीन बातें ऊपर की भेजी जा सकती हैं, चौथा में जो लिखा हुआ है वो नहीं जा सकता, इसको ध्यान रख लीजिए। मैक्सिमम वेट पूछा है स्मॉल पैकेट का, याद रख लीजिएगा maximum weight as per India post side two K G जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 43 नंबर का, एसबी ऑर्डर एक 2019 क्या निर्धारित करता है। देखिए एसबी ऑर्डर का मैंने क्या बताया, मैंने बताया 2024 में एग्जाम है तो आपको 22 का याद कर लेना है, 23 का याद कर। एसबी ऑर्डर का कहानी तो 10 सालों का है, साल का तो याद नहीं कर पा, और जो आपको पीवाईक्यू में मिलते हैं उसको याद कर लेना है। बाकी इंपॉर्टेंट पूछी जाती हैं, करंट की पूछी जाती हैं, पूछने का तो कुछ भी नहीं कह सकते, कई पेपरों में मैंने देखा है कि कभी का पूछ लिया। तो एसबी ऑर्डर एक 2019 जो है वो पीओएसबी बचत खाते के लिए इंट्रा ऑपरेबल नेट बैंकिंग से संबंधित है, इसका जानकारी जो है यहाँ दिया गया। चलिए 44 नंबर क्वेश्चन है, अगर आपसे पूछे कि बिजनेस रिप्लाई कार्ड लिफाफों का उपयोग करने के लिए परमिट जारी करने के लिए शुल्क कितना वसूल किया जाता है वार्षिक के हिसाब से, 100, 200, 250 या 5। ऑप्शन नंबर 2 जो है करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। बी नंबर का ऑप्शन मतलब 200 रुपये कलेक्ट किया जाता है और हेड ऑफ डिवीजन जो है इसके लिए परमिट जारी करते हैं। 45 नंबर क्वेश्चन है, प्रधान डाकघर में आपने पोस्ट मास्टर ऑर्डर बुक देखा हो और ऑर्डर बुक का फॉर्म नंबर होता है एम एस वन। अब पूछा ये है कि इनमें कौन सा प्रधान डाकघर में रखा ऑर्डर बुक के बारे में सही है। तो देखते हैं कौन कौन सा चीज उसमें दर्ज करते हैं हम। क्लर्क डाकिया अनुपस्थिति के मामले में अस्थायी व्यवस्था, जैसे अगर कोई भी कर्मचारी छुट्टी में गया तो उसकी जगह में किसी और कर्मचारी को लगाया, उसके बारे में डिटेल डालेंगे। कोई असामान्य घटना हो जाता है उसके बारे में भी ऑर्डर बुक में नोट करना है, ये बात आप ध्यान रख लीजिए। इसके अलावा ऑप्शन नंबर सी में आपको पूछा है कि इसमें पोस्ट किए गए सामान्य, कार्यालय में पोस्ट किए गए सामान्य, पंजीकृत डीपी लेखों के दैनिक आंकड़े शामिल होते हैं।
ये बात गलत हो जाए, याद रखिएगा। ये जो ऑप्शन नंबर सी में हमको बताया कि पंजीकृत वीपी के डेली आंकड़े उस पर दर्ज किए जाते हैं, ये बात बिल्कुल गलत हो जाए। और आगे हम बढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑप्शन नंबर डी वाला भी पोस्टमास्टर ऑर्डर बुक में नोट किया जाता है। अगला क्वेश्चन के बारे में बात करूं, क्वेश्चन नंबर 46 है, प्रत्येक उप कार्यालय के लिए न्यूनतम और अधिकतम या फिर रखी जाने वाली टिकटों की अधिकतम सीमा का निर्धारण कौन करेगा? सब ऑफिस के head of division, head of circle या असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट या inspector of post. Option number A जो है करेक्ट होगा। याद रखिएगा कि जो हेड ऑफ डिवीजन होता है मतलब एसपी होगा या एसएसपी होगा, वही तय करेगा कि ऑफिस में कितना कैश रखा जाएगा और कितना टिकट रखा। उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47, एसटीआर के बारे में पूछा है। एसटीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? एसटीआर होता है सस्पिशियस ट्रांजैक्शन रिपोर्ट। याद कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट होगा। अगर ये क्वेश्चन आपको अच्छे लग रहे हैं, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक का अपेक्षा और शेयर करने का अपेक्षा। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा जो 2024 में विभागीय परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए वीडियो काफ़ी फायदेमंद हो सकता है। आपके एक लाइक से हमें ऐसी और वीडियोस बनाने मोटिवेशन मिलता है। चलिए 48 नंबर क्वेश्चन कवर करते हैं। डाक विभाग की आईटी आधुनिकीकरण परियोजना को भारत सरकार ने कम मंजूरी दी थी। यार ये बात तो हम कई बार डिस्कशन कर चुके हैं, ठीक है। नवंबर 2012 में कैबिनेट कमेटी इकोनॉमिक अफेयर्स मतलब सीसीईए ने नवंबर 2012 में इस परियोजना के लिए हमें मंजूरी दी थी। इसका हमारा व्यय था 4,909 करोड़ रुपए और अभी जो है 2.0 आ गया है, तो कहानी जो है बहुत सारी बदल गई। चलिए 49 नंबर क्वेश्चन है कि आईटी आधुनिकीकरण की किस धारा के तहत कर्मचारियों को ट्रेनिंग देने संबंधित काम किया गया था। मैंने बताया सीएम, सीएम मतलब चेंज मैनेजमेंट, और चेंज मैनेजमेंट का उद्देश्य था कि सभी कर्मचारियों को तैयार करना। इसका वेंडर कौन था? इसका वेंडर था टीसीएस। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की यदि हम बात करें, 50 नंबर क्वेश्चन है और डीओपी का ये आखिरी क्वेश्चन रहेगा। एपीएस के बारे में आपसे पूछा और एपीएस का आपको फुल फॉर्म बताना है। एपीएस के बारे में और फुल फॉर्म मैंने कई बार बताया है। आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम इसका फुल फॉर्म होता है। बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए डीओपी के 50 क्वेश्चन किए हैं, याद कर लीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आगे भी ये सीरीज कंटिन्यू रहेगा। किसी भी क्वेश्चन में आपको कोई भी दिक्कत होता है कमेंट बॉक्स में जरूर डालिएगा, आपके कमेंट का इंतजार मैं जरूर करूँ। चलिए जीके के 10 क्वेश्चन को आप फटाफट से कवर।
सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, उस राष्ट्रीय उद्यान का नाम बताएं जो एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा, गिर राष्ट्रीय उद्यान। चलिए अगला क्वेश्चन है 78 का, dot dot is harvest festival of South India. Pongal, Diwali, Hampi या मुहर्रम, कौन सा उत्तर इसका करेक्ट हो जाएगा? 78 का याद रखिएगा ए जो है करेक्ट जवाब है, Pongal is the harvest festival of South India. निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में नहीं मिलती है? इंपॉर्टेंट है, इंडियन जियोग्राफी का क्वेश्चन है और ये नदी वाला क्वेश्चन, नदी, पर्वत, पहाड़, मतलब राष्ट्रीय उद्यान, ये सभी बातें इंडियन जियोग्राफी के अंतर्गत आएंगी और सभी बातों को आपको ध्यान रखना है। देखिए एक कंडीशन बताता हूं, ताप्ती भी आपका अरब सागर में जाएगा, ठीक है, नर्मदा भी जाएगा और सिंधु भी जाएगा। जो नहीं जाएगा वो गोदावरी नहीं जाएगा, ये बंगाल की खाड़ी में जाता है। 79 का बी हो गया। एन एच फोर्टी फोर बनाने के लिए कितने राष्ट्रीय राजमार्गों को मिला दिया गया है? करंट में सबसे बड़ा जो राष्ट्रीय राजमार्ग है वो एन एच फोर्टी फोर है और इसको बनाने के लिए 80 नंबर का जो करेक्ट जवाब होगा वो 7 हो जाएगा। 7 राष्ट्रीय राजमार्गों को मिक्स कर दिया गया है। 81 नंबर है, राज्यपाल को पद से हटा सकता है, बताइए, legislative assembly, parliament, president, supreme court. राज्यपाल को हटाने का जो पावर है वो है राष्ट्रपति के पास, ऑप्शन करेक्ट हो। मदर टेरेसा को नोबेल शांति पुरस्कार मिला था और उसके बाद फिर किसको मिला था, ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है 82 में। राइट आंसर जो है वो कैलाश सत्यार्थी हो जाएगा। तो दो बातें हमने ध्यान रखी, मदर टेरेसा को मिला है और एक कैलाश सत्यार्थी को नोबेल पुरस्कार शांति के क्षेत्र मिला हुआ है। 83 में जो आपसे पूछा गया था कि आधार कार्ड प्रेस करने वाला पहला भारत का राज्य कौन सा था? महाराष्ट्र, केरला, तेलंगाना, तमिलनाडु या इनमें से कोई नहीं। Which one is correct? याद कर लेना है कि महाराष्ट्र राज्य ने पहली बार आधार कार्ड को इंट्रोड्यूस किया था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। 84 अगला क्वेश्चन 84 जीके क्वेश्चन है, बताइए भारत में लाल नदी के नाम से जानते हैं? यमुना, ब्रह्मपुत्र, बिल्कुल ब्रह्मपुत्र जो है उसको करेक्ट जवाब हो जाएगा। 84 का आपको ध्यान इज राइट आंसर। देखिए भारत छोड़ो आंदोलन का दूसरा नाम क्या था? दूसरा नाम पहला दिया है खिलाफत आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन, होम रूल आंदोलन, अगस्त आंदोलन। तो आपको एक बात ध्यान रखना है कि भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ था और उसके जस्ट आसपास कौन सा आंदोलन हुआ था? अगस्त आंदोलन हुआ था। याद रख लेना है कि भारत छोड़ो आंदोलन को दूसरे नाम से कभी पूछे तो अगस्त आंदोलन आपको बताना है। डी उत्तर करेक्ट होगा क्वेश्चन नंबर 80।
जीके का आखिरी क्वेश्चन है, द इंडियन स्ट्रगल पुस्तक किसने लिखी है? 86 नंबर क्वेश्चन है। करेक्ट जवाब जो होगा वो आपको ध्यान रखना है, सुभाष चंद्र बोस ने। इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आप याद करिए, है ना। इंडियन स्ट्रगल नामक पुस्तक सुभाष चंद्र बोस ने लिखी थी। उम्मीद करता हूं Karnataka PA/SA postal assistant sorting assistant 2020 set C में डीओपी के 50 और जीके के 10 क्वेश्चन हैं। सभी क्वेश्चन आपको समझ में आ चुके हैं। स्क्रीन पर जो पीडीएफ दिख रहा है, इसी प्रकार का पीडीएफ पिछले 4 साल का चाहिए, मतलब लगभग 70 से 75 सेट पेपर चाहिए पीवाईक्यू के रूप में आपको हमारे पेड क्लासेस में मिलेगा। इसके मैथ का सोल्यूशन चाहिए जो पेपर आप देख पा रहे हैं। इसके अलावा 4 साल के जो पीवाईक्यू हैं उसके मैथ के सोल्यूशन चाहिए, 4 साल के रीजनिंग क्वेश्चन सोल्यूशन चाहिए, टॉपिक वाइज एमसीक्यू चाहिए, मॉक टेस्ट चाहिए, प्रैक्टिस टेस्ट चाहिए। वन टाइम फीस में सब कुछ मिलेगा। प्रिंट करने वाला पीडीएफ भी दूंगा। अगर आप हमारे पेड क्लास से जुड़ना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं 7610685690 पर। इस पर आप कॉल या व्हाट्सएप के माध्यम से अधिक जानकारी ले सकते हैं। चलिए, जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद।